आप सबके चाहते Virendra Singh की एंट्री हो चुकी है। भाई वीरेंद्र जी, ये समूह ख और गा की जो प्रस्तावित नई सेवा नियमावली है, इसको लाने के पीछे सरकार की मंशा क्या है? और युवा नाराज़ हैं, आंदोलित हैं, उद्वेलित हैं, परेशान हैं।
देखिए, ये सरकार का एक गलत फैसला है, जो अगर वो ये लागू करती है तो सरकार बहुत पछताएगी। जैसे उसने पेंशन बंद किया है, इस देश के करोड़ों बुजुर्गों का नुकसान हुआ है, उसी तरह से फैसला भी गलत होगा, क्योंकि संविदा की नौकरी शोषण से भरी है, चाहे महिला हो चाहे पुरुष। शोषण होगा यह तय है, क्योंकि जो अधिकारी बदलेगा छः छः महीने आठ आठ महीने में अधिकारी बदलेंगे, वो अपने हिसाब से उसकी व्याख्या करेंगे।
हम्म।
तीस पैंतीस साल बाद नौकरी मिलेगी, पाँच साल आपको संविदा पर रहना पड़ेगा और पचास साल बाद रिटायर कर दिया जाएगा। बीजेपी सरकार इससे अच्छा दिन और शायद कर्मचारियों के लिए नहीं ला सकती थी, यही अच्छे दिन हैं। पाँच करोड़ नौकरियाँ कोरोना काल में अब तक जा चुकी हैं और बड़े बड़े एमबीए करके डिग्री धारक स्पेंसर में दाल चावल और टूथपेस्ट बेच रहे हैं, दस हजार की नौकरी ढूंढते हैं, लाखों रुपया खर्च होता है इनकी पढ़ाई पर, माँ बाप करते हैं, तमाम लोन लेना पड़ता है।
हम्म।
ब्रजेश जी, बेरोजगारों की खान है, मेरा भारत महान है। यहाँ पूरा भरपूर मात्रा में मौजूद है बेरोजगार, और तेरह लाख नौकरी बीजेपी ने अपने मैनिफेस्टो में कहा था कि हर साल हम देंगे, UTTAR PRADEsh में हमारी सरकार बनाओ। ये नौकरी तो देना दूर, ये मार मार के घर भजा रहे हैं। पचास साल से ज्यादा जो हो जाएँगे, सबके यहाँ स्क्रीनिंग कमेटी बना दी गई है।
हम्म। जो है वो भी छीन लेंगे मतलब।
ये जो हिंदू मुसलमान के नाम पर वोट दी है UTTAR PRADEsh की जनता, अब इनको मजा आएगा असली में। ये खूब बीजेपी बीजेपी चिल्लाते थे। अफसरों ने इस सरकार का कितना नुकसान किया है और UTTAR PRADEsh का, ये बीजेपी संगठन में बैठे हुए लोग भी जानते हैं। बीजेपी के तमाम सारे बड़े नेता हैं संगठन के, जो इन अफसरों की कार्यशैली से नाराज हैं, दुखी हैं संगठन के लोग।
संगठन के लोग, तो क्या संगठन की बात नहीं सुनता सरकार में कोई?
अगर सुनता होता तो ये फैसले इस तरह के नहीं होते। संगठन के लोग, कोई भी संगठन हो, वो जनता के बीच रहता है, गांव-गांव जाता है, लोगों का दुख दर्द समझता है। लेकिन सरकार में बैठा अफसर को इससे कोई मतलब नहीं। वो एसी में रहता है, बड़ी-बड़ी गाड़ियों में चलता है, प्रदेश में बड़े-बड़े फैसले करता है, उसको इससे क्या लेना देना।
हम्म। ढाई लाख की सैलरी लेता है, छह छह कार रखता है, पच्चीसों नौकर रखता है।
लाखों लाख रुपया, बिल्कुल।
उसको तो खाली वो ये समझाता है कि साहब फला मूर्ति बना दो, इससे बड़ा नाम होगा और विश्व की सबसे ऊंची इतनी फीट बना डालो, और उसमें कमीशन खोरी करेगा और सरकार को झूठी वाहवाही के नाम पर धर्म धर्म कर्म से आत्मा संतुष्ट हो सकती है।
हम्म। और जब कुछ नहीं मिलेगा तो नमक ही खा जाएगा।
जी, धर्म कर्म से ब्रजेश जी आत्मा संतुष्ट हो सकती है, लेकिन किसी का पेट नहीं भर सकता।
पर ये संगठन वाली बात आपने बड़ी चौंकाने वाली बात बताई कि मतलब संगठन के लोगों से भी बीजेपी के कंसल्ट नहीं किया जाता।
नहीं, बीजेपी के नेता आए दिन चिट्ठी लिख रहे हैं अपनी सरकार पर, अफसरों के भ्रष्टाचार की पोल खोल रहे हैं, अफसरों के फैसलों की शिकायत मुख्यमंत्री से करते हैं, तो क्यों है ये? ये जरूर यही तो है कि ब्यूरोक्रेसी सरकार में गलत फैसले करा रही है, जनता में जिससे तकलीफ बढ़े, जनता में जिससे नाराजगी बढ़े, बीजेपी के कार्यकर्ता प्रताड़ित हैं, संगठन चाह कर भी कुछ नहीं कर पा रहा है, सम्मान बचाने के लिए लोग चुप हैं, क्योंकि ये अफसर क्योंकि ये अफसर उनको बेइज्जत करा देते हैं, कौन जाएगा बोलने?
ये तो एक अलग डिबेट का विषय दे दिया आपने। हम्म। कुर्ता फड़वा देते हैं आप बता रहे थे।
राजकुमार अलीगढ़ में कुर्ता फाड़ा गया विधायक जी का। संविदा के लिए एक मित्र ने लिख के भेजा है कि ये जो ट्रायल सिस्टम है ये नेताओं पर भी लागू होना चाहिए। कोई नेता को पहले संविदा पर दो साल के लिए मंत्री या मुख्यमंत्री बनाया जाए और अगर काम अच्छा ना हो तो उसे हटा दिया जाए, फिर किसी को मौका दिया जाए।
हम्म।
सियासत में ये पैमाना कब लागू होगा ये देखना होगा।
वैसे एक बार हो चुका है ठेके पर मुख्यमंत्री छह छह महीने का।
बिल्कुल ब्रजेश जी, बेरोजगारी का आलम यह है कि एक पिता की चार संतानें थीं, तो बाप जो है अपने एक दोस्त से अपना दुखड़ा बांट रहा था। उसने कहा कि मेरे मेरी चार संतानें हैं, एक एमबीए किए हुआ है, दूसरा एमबीबीएस है, तीसरा एमटेक किया हुआ है और चौथा चोर है। तो दोस्त ने कहा यार ये जो चोर है, बाकी तीन लड़के तो बड़ी बड़ी डिग्रियां लिए हैं, चौ, चौथा चोर है, इसको निकाल के घर से बाहर करो, तुम्हारी नाक कटवा रहा है। तो बाप ने कहा कि अरे वही तो एक काबिल है, बाकी तो तीनों बेरोजगार हैं, उसी से तो घर का खर्चा चल रहा है। तो इतना पढ़ा लिखा के क्या फायदा? देखिए बीजेपी
अभी मैं क्या तो बोलूं, अब आप ऐसी बात करते हो।
नहीं, अब देखिए गलत बात को मैं सही नहीं कह रहा हूं, लेकिन जब एमटेक की डिग्री धारक चपरासी की नौकरी ढूंढ रहा हो, एमबीबीएस एमबीए, तो आप बताइए चोर तो जो है गलत है, लेकिन ठीक है, वो कमाए तो कुछ ना कुछ चोरी करे तो कमाए, अपना पेट भरेगा।
तो मतलब ये फैसला सरकार को इसको वापस लेना चाहिए, इस प्रकार का कोई काम नहीं करना चाहिए, इससे असंतोष बढ़ेगा, परेशानियां बढ़ेंगी, भ्रष्टाचार, महिलाओं का शोषण, अधिकारियों की तानाशाही और अधिकारियों के दबाव से कर्मचारी सुसाइड भी कर सकते हैं।
कर्मचारियों में हीनता की भावना आ रही है। सचिवालय में तमाम कर्मचारी बर्खास्त किए गए, निकाले जा रहे हैं तमाम सारे जिलों में।
जी।
ये सरकार भ्रष्टाचार के नाम पर बड़े बड़े अफसरों को तो छोड़ देती है, लेकिन छोटे छोटे अफसरों पर कार्रवाई करती है। डीएम महोबा अवधेश तिवारी पाँच लाख रुपया लेते थे इंद्रकांत त्रिपाठी से, उनका उनका निलंबन क्यों नहीं हुआ? मणिलाल पाटीदार, उनकी गिरफ्तारी क्यों नहीं हुई?
अरे उनकी कार्य दक्षता ठीक होगी ना, उनकी कार्य दक्षता ठीक होगी।
तो ये सरकार तो वैसे कहती भाई नौकरी के भरोसे ना रहो, चाय पानी की दुकान लगाओ, पकौड़ा बेचो।
जी, कंक्लूड करें वीरेंद्र जी।
एक साहित्यकार ने लिखा है कि गुलामी की जंजीरों से स्वतंत्रता की शान अच्छी है और चंद रुपयों की नौकरी से चाय पकौड़े की दुकान अच्छी है।
जी। जी।
तमाम सारे लोग इसी में लेते रहते हैं मजा।
तो आज का साहित्य प्रस्तुत करें।
जिस देश के ने लाल बहादुर शास्त्री जैसे नेता देखे हो, जो फटी धोती पहनकर भी जनता के बीच रहते थे और चप्पल नहीं पहनते थे पाँव में, कि मेरे देश के गरीब जनता के पैर में चप्पल नहीं है।
अरे आज तो अपनी धोती बचाने की बारी है।
और इस देश में ऐसे भी नेता हुए जिन्होंने कहा मेरा सपना है कि जो हवाई चप्पल में चल रहे हैं वो हवाई जहाज में चलाएं, और वो दो दो हजार किलोमीटर पैदल चले, उनका एक्का तांगा रिक्शा तक नहीं मिला।
इसका मतलब ये जो बैलगाड़ी।
हाँ, तमाम ठेला तक नहीं मिला कि ठेला बैठ गया, पैर में छाले पड़ गए उनके राज में।
ओके ओके जी जी। तो साहित्य दीजिए वीरेंद्र जी।
मान बिक गए, ध्यान बिक गए, कलम बिकी, सम्मान बिक गए, और छोटी छोटी सुविधाओं पर बड़े बड़े ईमान बिक गए, और सोच समझकर मुंह से बोलो दीवारों के कान बिक गए, और उनसे पूछो जिंदगी क्या है जिनके सब अरमान बिक गए, और नग्न रह गई जीवित लाशें मुर्दों के परिधान बिक गए, और चोरों को मत दोष दीजिए घर के ही दरबान बिक गए, और पशुओं की कीमत लगती है बिना मूल्य इंसान बिक गए।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका वीरेंद्र जी, बहुत बहुत धन्यवाद। भाई अशोक पांडे जी, इस तरह के फैसले जब सरकार करती है, और ये कोई सामान्य फैसला नहीं है, ये एक बड़ा फैसला है, इस फैसले का नुकसान भी आपको हो सकता है, तो क्या ये संगठन से बातचीत की जाती?